कुसुम फेम एक्ट्रेस रुचा गुजराती के घर जल्द ही किलकारियां गूंजने वाली है। रुचा ने अपनी प्रेगनेंसी की खबर बेबी बम्प के साथ एक तस्वीर शेयर करते हुए दी थी। अब लॉकडाउन के बीच ही रुचा गुजराती की गोद भराई की रस्म भी की गई। मौजूदा हालातों के चलते बहुत बड़ा बेबी शॉवर नहीं रखा गया, लेकिन परिवार की मौजूदगी में रुचा की गोद भराई की सारी रस्में घर पर ही पूरी की गई। बेबी पिंक कलर के सलवार सूट और गोल्डन दुपट्टे में रुचा बेहद ही खूबसूरत दिख रही है। रुचा के चेहरे पर प्रेगनेंसी ग्लो साफ नजर आ रहा है। रुचा ने अपनी गोद भराई की रस्म की तस्वीरें शेयर करते हुए अपने पेरेंट्स और पति विशाल को सारी अरेंजमेंट्स करने के लिए धन्यवाद कहा। पोस्ट में रुचा ने लिखा, थैंक यू मम्मी पापा और विशाल, आप लोगों के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। आपने साबित किया है कि पेरेंट्स अपने बच्चों की खुशी के लिए कुछ भी कर सकते हैं। लॉकडाउन के बीच मेरी गोद भराई की रस्म हुई। थैंक यू मम्मी पापा और विशाल मेरे इस दिन को स्पेशल बनाने के लिए। रुचा गुजराती ने अपने पति विशाल जायसवाल के साथ कई सारी क्यूट तस्वीरें भी क्लिक करवाई। रुचा और विशाल की लव स्टोरी की बात करें तो दोनों की मुलाकात एक कॉमन फ्रेंड के जरिए हुई थी। एक दूसरे को कुछ समय डेट करने के बाद दोनों ने सगाई कर ली और 12 दिसंबर 2016 को दोनों ने कुछ करीबी लोगों की मौजूदगी में शादी की। रुचा ने अपनी शादी को काफ़ी प्राइवेट रखा था। शादी के बाद दोनों ने ग्रैंड वेडिंग रिसेप्शन दिया था, जिसमें टीवी इंडस्ट्री के कई लोग शामिल हुए। आपको बता दें, ये रुचा की दूसरी शादी है। उनकी पहली शादी बिजनेसमैन मितुल सांघवी के साथ हुई थी, जो ज़्यादा लंबे समय नहीं चल पाई। रुचा ने अपने पति और सास ससुर के खिलाफ मारपीट और टॉर्चर का आरोप लगाया था। वर्क फ्रंट की बात करें तो रुचा सीरियल कुसुम के बाद से काफ़ी चर्चा में आई थी। इसके बाद रुचा भाभी, सास बिना ससुराल, गंगा, प्यार के दो नाम, एक राधा एक श्याम, वारिस, रंग बदलती ओढ़नी और चिड़ियाघर जैसे कई सीरियल्स में नजर आ चुकी है। हम रुचा और विशाल को उनके घर आने वाले इस नन्हे मेहमान के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं देते हैं। और भी लेटेस्ट वीडियोस के लिए लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें gajab khabre.